मित्रों, ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। मित्रों, भगवान शिव की पूजा अर्चना का फल हमेशा ही अच्छा ही मिलता है, लेकिन कुछ खास दिन ऐसे होते हैं, खास अवसर ऐसे होते हैं जब भगवान शिव की पूजा करने से विशेष लाभ की प्राप्ति हमें होती है। और उन्हीं में से सबसे जो प्रमुख है वो है महाशिवरात्रि का व्रत। जिस दिन महाशिवरात्रि का त्योहार रहता है उस दिन भगवान शिव की पूजा अर्चना करने का विशेष फल हमें प्राप्त होता है। अब अगर 2022 की बात करें तो मंगलवार 1 मार्च को महाशिवरात्रि का व्रत रखा जाएगा, क्योंकि फाल्गुन मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को महाशिवरात्रि का व्रत रखा जाता है और ये 2022 में मंगलवार 1 मार्च को पड़ने वाला है। तो ऐसे में महाशिवरात्रि के दिन महाअनुष्ठान हमें करना चाहिए, जिससे अच्छे प्रभाव हमारे जीवन पे पड़ते हैं और भगवान शिव जल्द से जल्द प्रसन्न भी होते हैं। अगर किन्हीं के शादी में बहुत सारी दिक्कतें आ रही है, बहुत सारी जगह रिश्ता देखा जा रहा है लेकिन शादी के योग जल्दी से नहीं बन पा रहे हैं, कहीं बात बन भी जाती है लेकिन बात बनने के बाद भी टूट जाते हैं रिश्ते, लगातार प्रयास किए जा रहे हैं, शादी का योग नहीं मिल रहा है, तो उनको क्या करना चाहिए? महाशिवरात्रि के रात्रि में महामृत्युंजय मंत्र का जाप 108 बार करना चाहिए। भगवान शिव की मूर्ति के सामने, फोटो के सामने, भगवान शिव के मंदिर में जाके करें तो अति उत्तम। अब आप सबके मन में एक प्रश्न आएगा कि महामृत्युंजय का जाप तो अक्सर दीर्घ आयु के लिए लोग करते हैं, अकाल मृत्यु से बचने के लिए करते हैं, तो शादी के योग जल्दी बने तो इसमें महामृत्युंजय का जाप कैसे किया जा सकता है? तो ऐसा है, महामृत्युंजय का जो जाप होता है वो किसी निश्चित फल की कामना के लिए भी किया जाता है। अकाल मृत्यु से बचने के लिए तो किया ही जाता है, इसके अलावा किसी निश्चित फल की प्राप्ति चाहते हैं, अपने मनोकामनाओं की पूर्ति आप चाहते हैं तो भी आप महामृत्युंजय का जाप करते हैं। तो आपको 108 बार महामृत्युंजय का जाप करना है। जिनके शादी के योग नहीं बन रहे हैं उनके शादी के योग जल्द ही बनेंगे। अगर आपके परिवार में ज़्यादातर लोग बीमार रहते हैं या कोई ना कोई अक्सर ही बीमार रहता है, आप देखेंगे कुछ ज़्यादा ही बीमारियों का सामना अगर करना पड़ता है, डॉक्टर से भी दिखाते हैं, कुछ खास निकलता नहीं है और किन्हीं ना किन्हीं कारणों से लोग ज़्यादा बीमार रहते हैं, तो पूरे परिवार के साथ शिव परिवार की पूजा करना चाहिए शिवरात्रि की रात्रि में। इससे पूरे परिवार को आरोग्य का वरदान मिलता है। शिव परिवार की पूजा अर्थात भगवान शिव, माता पार्वती, गणेश और कार्तिकेय, चारों एक ही मूर्ति में हो, एक ही फोटो में हो, ऐसे ही मूर्ति फोटो के सामने भगवान शिव की पूजा करना चाहिए, शिव परिवार की पूजा करना चाहिए पूरे परिवार को एक साथ बैठकर। इससे आरोग्य का वरदान हमें मिलता है। महासाब महाशिवरात्रि के अवसर पर भगवान शिव की पूजा और स्मरण करने से काल सर्प दोष जिनके कुंडली में होते हैं उनसे भी उन्हें मुक्ति मिलती है। काल सर्प दोष का प्रभाव कम हो जाता है, क्योंकि भगवान शिव जो हैं साक्षात मृत्युंजय हैं, तो मृत्यु के देवता हैं। तो ऐसे भगवान शिव की पूजा अर्चना करने से, खास करके महामृत्युंजय का जाप अगर आप करते हैं महाशिवरात्रि की रात्रि में, तो काल सर्प दोष अगर आपकी कुंडली में है भी तो उसकी समाप्ति होती है। अगर आपकी कुंडली में किसी भी प्रकार के ग्रह हों, उनसे संबंधित कुछ दिक्कत है, हर किसी की कुंडली में कुछ ना कुछ ग्रहों की स्थिति ऐसी होती है जिसके कारण उन्हें दिक्कत होता है, तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, शिवरात्रि की रात्रि में शिव पुराण का पाठ करना चाहिए। जहां तक हो सके वहां तक करना चाहिए। इससे ग्रहों के जो दुष्प्रभाव होते हैं वो कम होते हैं, उनके कारण परेशानियां आपको कम भुगतनी पड़ती है। तो शिव पुराण का पाठ आपको जरूर करना चाहिए महाशिवरात्रि की रात्रि में। तो मित्रों, यहाँ पे मैंने आपको कुछ उपाय बताए जो कि महाशिवरात्रि की रात्रि में आपको करने चाहिए। बहुत ही साधारण उपाय हैं, लेकिन इसके फल जो हैं वो साधारण नहीं, असाधारण है। तो ऐसे में आपको महाशिवरात्रि की रात्रि में इस प्रकार की पूजा निश्चित तौर पे करनी चाहिए। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. हर हर महादेव।